हाई फ्रेंड दिस इस दीपक और जावा स्क्रिप्ट के इस कोर्स में हम आज इफेल्स देखेंगे तो चलिए स्टार्ट करते है आज की इस वीडियो को तो इट इवेल्यूएर तो कंटेंट वेदर कंडिशन इस टू और फॉल्स इफेल्स क्या चेक करता है आपकी कंडिशन आप लगा रहे वो true है या false है अगर true है तो यह execute होगा अगर false है तो यह वाला execute होगा ठीक है तो इसमें आप देखिया यहाँ पर लगाया इस एक्जांपल के तुरू समझ यहाँ पर if है ठीक है और if के अंदर यहाँ पर आपको parenthesis दिख रहा है इसके अंदर आपका expression ठीक है तो आपका जो लूब है वो यह वाला else के अंदर आ जाएगा और यह statement लिख है वो execute करेगा ठीक है इसका फ्लोर चार्ट देखिए आप यहाँ पर समझ लीजेए यहाँ पर condition लिखी है ठीक है अगर if के अंदर जो condition है वो true हो जाती है देखें यहाँ पर condition true होती है if के इस statement लिख है वो execute कर देगा और finally output दिखा देगा ठीक है तो यह होता है basically if else thank you